देखिए प्यारे बच्चों, आप में से कई लोगों का यह डाउट आ रहा है कि भैया फरवरी अटेम्प्ट में जब हमने ओएमआर अपना चेक किया, ओएमआर को हम लोग रिस्पॉन्स बोल सकते हैं कि हमने भैया अपना रिस्पॉन्स चेक किया, और दूसरी चीज़ भैया हमने अपने मार्क्स मिलाए तो बहुत सिल्ली मिस्टेक्स होने की वजह से हमारे नंबर बिलो हंड्रेड आ रहे हैं, यानी सौ के नीचे आ रहे हैं। तो उन सभी बच्चों का एक कॉमन सा दिक्कत यह है कि भैया हम क्या करें, हम क्या मार्च का अटेम्प्ट छोड़ दें, मार्च का अटेम्प्ट छोड़ के क्या हम सीधे अप्रैल के लिए तैयारी करें क्या? तो देखो मेरा जो हार्डली सजेशन है वो आप ही के पक्ष में है और थोड़ा सा अनकंडीशनल है, इसको जरा समझना। मेरे हिसाब से प्यारे बच्चों, कभी-कभी जिंदगी में एक कदम पीछे हटाकर एक नई शुरुआत करने की जरूरत होती है। हम एक कदम पीछे लेते हैं, लेकिन बाद में उस एक कदम के लिए हम बहुत सारी चीज़ें सोचते हैं कि क्या हमारा डिसीजन गलत था या हम डिसीजन गलत तो नहीं ले लिए हैं। मेरा आपसे एक सजेशन है, जो बच्चे सौ के नीचे पाए हैं, अपितु ये बात बिल्कुल सत्य है कि आपको एक कदम पीछे लेना पड़ेगा, यानी मार्च अटेम्प्ट को स्किप करना पड़ेगा, क्योंकि आप देखो जल्दीबाजी के चक्कर में आप मार्च में घुसोगे, फिर मार्च से फिर जल्दीबाजी के चक्कर में अप्रैल घुसोगे, आपको सेल्फ इंप्रूवमेंट का मौका कम मिलेगा। लेकिन इसको अलग तरीके से करना है, इसे उलझन में रह के नहीं करना है। कैसे करना उसकी ट्रिक समझते हैं। पहली ट्रिक ये है, हम मार्च अटेम्प्ट को भूल जाते हैं कि मार्च अटेम्प्ट कैसा है या कैसा नहीं होने वाला है। हमारे लिए आज से 2 मार्च से लेके 2 मार्च से लेके आने वाला 20 अप्रैल हमारा टारगेट होगा कि भाई हमको इतने में कुछ करके दिखलाना है, यानी हमारा जो चैप्टर है, हमारा जो सब्जेक्ट है, हमारा जो कांस्टेंट, हमारा जो पढ़ाई है, हमारा जो टाइम टेबल, हमारा जो गोल है, हमारा जो स्ट्रेटजी है, वो इस पक्ष में चलेगा। परंतु जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, आपको खाली दिमाग से, शांत दिमाग से मार्च अटेम्प्ट का एग्जाम एज अ मॉक तो देना ही देना है। आपको मैं बिल्कुल नहीं कह रहा हूं कि मार्च में फोड़ना है, मार्च में 180 नंबर लाना है। देखो ये, ये जो जवाबदेही हो रही है ना कि 4 बार अटेम्प्ट होने से आपका फायदा होगा, आपका नुकसान नहीं होगा, ये कहीं ना कहीं आपको दीमक की तरह खा रहा है, क्योंकि आप उस रेस में चले गए हो जिस रेस ने आपको कभी आदी नहीं था, जिस रेस के अभी आप कभी हकदार नहीं थे, या जिस रेस में आपने कभी इंटरेस्ट या दिलचस्पी नहीं दिखाई। सो थिंक कि भाई अब मैं अपना गोल, क्योंकि देखो समय के साथ साथ आपकी परिस्थितियां भी बदलेंगी, समय के साथ साथ आप भी बदलोगे, और इस चीज को ध्यान से समझो।
JEE Main के पेपर में स्कोर करने का एकमात्र साधन ये है कि हम कितनी अच्छी तरीके से अपना नॉलेज वहां जाके उतार रहे हैं। सो, हमें क्या करना है, इस तरह के JEE Main के प्रॉब्लम जो आ रहे हैं, जहां पर क्वेश्चंस को इजी लेवल पे रखा जा रहा है, कॉन्सेप्चुअल रखा जा रहा है, फैक्ट बेस्ड रखा जा रहा है, हमें अपने सिल्ली मिस्टेक्स के ऊपर वर्क करना है और हमें उन सारे चैप्टर्स को नहीं पढ़ना है जो पचासों तरह के हैं जो हमें आज तक नहीं समझ में आए। हमें अपने उन चैप्टर्स पे पीएचडी करनी है जो हमें आ रहा है, यानी उसको एकदम खा जाना है। तो इसके लिए कम से कम आपको मेरी तरफ से ये है कि एक महीने दस दिन का समय आपके पास दे रहा हूं मैं। मेरी बात मान लो, क्योंकि पे-, बेटा पेपर जो है फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई का एवरेज नहीं कैलकुलेट हो रहा है, याद रखना। ये सारे के सारे इंडिपेंडेंट इवेंट हैं। ए बी सी डी चार इवेंट है, चारों इंडिपेंडेंट इवेंट है। आपने अगर फोर्थ इवेंट में भी अच्छा कर दिया तो वो आपके लिए जिंदगी में कैलकुलेट होगा। तो इस चीज को याद रखें सारे प्यारे बच्चे, और मन लगा के बच्चों मेरी बात मान के एक महीने दस दिन भूल जाओ दुनियादारी, बस यही कर लो। और बाकी मेरी बात याद रखना, तुम एक कदम पीछे ले रहे हो ताकि तुम प्रिपेयर हो पाओ। तुम वो शेर बनने जा रहे हो जो फिर से छलांग मारेगा, और इस बार ऐसा मारेगा कि देखने वाले देखते रह जाएंगे। बट इसका यह मतलब नहीं है कि शेर शिकार भी ना पाए और छलांग भी पीछे ले ले। तो शिकार कब मिलेगा? जब आप मार्च में मॉक की तरह जाओगे, एकदम आहिस्ते से राजा आदमी बन के, एकदम टेंशन मुक्त होके जाओगे, मॉक की तरह देख के भागाओगे, है ना। जैसे मन करे वैसे मार्च वाला अटेम्प्ट देके भागाना। अरे एक हजार रुपए ही जाएगा ना, और क्या जाएगा, बारह सौ पंद्रह सौ जितना रजिस्ट्रेशन में लगता है। लेकिन कितना दिलचस्पी आपकी बढ़ जाएगी, कितना इंटरेस्ट बढ़ जाएगा, वो चीज सोचो। मतलब एकदम रोमांचित हो उठोगे कि भैया क्या बात है, मजा आ गया। ठीक है, तो मेरी बात मानना सारे प्यारे बच्चों को ऑल the best, है ना। अब जो बच्चे सौ के नीचे पाए हैं ये गोल तुरंत एक्वायर कर लो, है ना। और जिनको मेरी बात नहीं माननी है वो भी अपना काम कर सकते हैं। मेरा काम सिर्फ आपको समझाना है, आपको अच्छी राय देना है, आपको अच्छा बुद्धि देना है, बाकी एग्जीक्यूट करना आपकी जिम्मेदारी है। और दूसरी चीज प्यारे बच्चों, क्रैश कोर्स अपना चैनल पर चल रहा है। रोज दो बजे दोपहर को आपको क्रैश कोर्स यूट्यूब पर मिलता है और रोज दस बजे रात को आपको मेरी क्रैश कोर्स मिलती है, जिसका टारगेट मार्च और अप्रैल है। तो प्यारे बच्चों, इसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, आप वहां से जरूर जाके इस लिंक को चेक करें। ठीक है, थैंक यू सो मच.